सूरज भगवान की कहानी। सूरज भगवान रोज उठते और जग में प्रकाश देने जाते। एक दिन भगवान को लगा कि राणा दे सूखती चली जा रही है। राणा दे से पूछा, तुम्हारे मन में क्या है? तो राणा दे बोली, मेरे मन में खीर खांड के भोजन की इच्छा है। भगवान बोले, मांगा भी तो क्या मांगा, हम तो रोज ही खाते हैं। राणा दे बोली, भगवान आप खीर खांड का भोजन करते हो, मैं तो खाटी राब जीमती हूँ। भगवान बोले, राणा दे तुम झूठ बोलती हो, मेरे माँ एक जैसा भोजन बनाती हैं। तो राणा दे बोली, सुबह आप मेरी थाली ले लेना और मुझे आपकी थाली दे देना। दूसरे दिन जीमते समय भगवान ने पानी के गिलास को टक्कर देकर गिरा दिया। माताजी बोली, तुम उठो मत, मैं दूसरा गिलास भर लाती हूँ। माताजी गए, इतने में भगवान ने थालियाँ बदल दी। राणा दे ने जल्दी में खीर खा ली और सूरज भगवान को खाटी राब भाई नहीं। थाली पर बैठे रहे। माताजी बोले, आज इतनी देर क्यों लगाई? भगवान बोले, माँ खीर खांड खट्टी लग रही है। माता बोली, राणा दे की थाली आपने क्यों ली? तो भगवान कहने लगे, माँ हमारे घर में ही दो बात हो रही है, मैं नियम का पालन वाला, मेरे ही घर में ऐसा होता है तो दुनिया में क्या होता होगा। घर में सबका खाना एक जैसा बनाओ तो दुनिया में क्या होता होगा। तो माँ बोली, बेटा ये हांडी ऐसी है जो तुम्हारे लिए खीर खांड और तुम्हारी पत्नी के लिए खाटी राब बनाती है। तो सूरज भगवान बोले, ये हांडी कहाँ से लाए? तो माँ ने कहा, कुमार के यहाँ से लाए। वो कुमार के घर गए और बोले, दो पेट की हांडी किसने बनाई? तो कुमार ने सोचा, आज तो भगवान आए हैं, माँ जी तो एक टका देती है, भगवान शायद ज़्यादा देंगे। तो कुमार बोला, भगवान मैंने बनाई है। भगवान ने बोला, आज के बाद दो पेट की हांडी बनाई तो तेरे सहस्त्र पेट कर दूंगा। कुमार बोला, मेरा तो एक पेट है, वो भी भरना मुश्किल है। और कुमार ने अपने लोभ के कारण बोले गए झूठ पर माफ़ी मांगी तो सूर्य भगवान ने उसे खूब सारा धन धान्य दिया और पूरे जगत में दुपात मिटाई। हे सूर्य नारायण, पूरे जगत को प्रकाश देने वाले सभी के जीवन में खुशियों का प्रकाश करें। जय सूर्य नारायण।